नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि मीशो एप्लीकेशन के अंदर आप नोटिफिकेशन कैसे ऑन कर सकते हो। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो कि मीशो एप्लीकेशन के अंदर नोटिफिकेशन कैसे ऑन करें तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस, सबसे पहले इसके लिए करना क्या होगा, अपने फ़ोन में मीशो एप्लीकेशन को ओपन करना है। और गाइस, जैसे ही मीशो एप्लीकेशन को ओपन करेंगे उसके बाद गाइस सबसे पहले आपको करना क्या होगा, यहाँ पर गाइस सबसे पहले एप्लीकेशन कुछ इस तरह से आपके सामने ओपन हो जाएगी। अब गाइस सबसे पहले यहाँ पर करना क्या होगा, यहाँ पर नीचे की साइड में देख सकते हो अकाउंट का एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली गाइस अकाउंट के ऊपर आपको क्लिक करना है और गाइस अकाउंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका जो अकाउंट रहेगा वो ओपन हो जाएगा। अब गाइस यहाँ पर करना क्या होगा, स्क्रॉल डाउन करना है आपको। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर नीचे की साइड में देख सकते हो नोटिफिकेशन सेटिंग का एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली गाइस क्या करना होगा, यहाँ पर नोटिफिकेशन का जो ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और उसके बाद गाइस करना क्या होगा, यहाँ पर सबसे ऊपर की साइड में एनेबल नोटिफिकेशन फॉर यहाँ पर लिखा हुआ है, इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर फॉर you वाले ऑप्शन पर आपको टिक कर देना है। और उसके बाद देख सकते हो नीचे ऑल कलेक्शन का ऑप्शन होगा, तो यहाँ पर देख सकते हो बहुत सारे कलेक्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर जिस किसी का भी जो आप नोटिफिकेशन ऑन करना चाहते हो, सिंपली गाइस आपको क्या करना है, उसके ऊपर टिक कर देना। तो जिस जिसके ऊपर आप टिक करोगे उस उसमें जो भी नोटिफिकेशन रहेगी वो यहाँ पर आपको मिलती रहेगी। एप्लीकेशन के अंदर जो भी नोटिफिकेशन रहेगी, न्यू स्टॉक या फिर ऑफर्स वगैरह कुछ भी जो रहेगा वो यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। उसके बाद करना क्या होगा, यहाँ पर सेव वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना। तो जैसे ही हम सेव पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर जो नोटिफिकेशन ऑन हो जाएगी। मतलब गाइज जो भी आपने जो कलेक्शन सेलेक्ट किए होंगे उसके ऊपर जो भी नोटिफिकेशन बनती होगी वो आपको आपकी एप्लीकेशन के अंदर मिल जाएगी, आपके मोबाइल में आपको देखने को मिल जाएगी। तो इस तरह से गाइज आप मीशो एप्लीकेशन के अंदर नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हो। तो गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।